उतरता चड़ता यमुना का जलस्तर बाड़ पीडितों का जीवन अस्त्वियस्त तरकारी इंतजामों पर उठ रहे सवाल बाड़ पीडितों की शिकायत नहीं मिलता खाना पानी किताबीं भी भेगें जलबराव कम होने के बाद अब बीमारियों का खत्रा नगर निगम और आम आदमी पार्टी हाई अलर्ट पर शैलियो अविरॉय ने अमले के साथ किया अस्पतालों का जायजा अधिकारियों को दिये जरूरी निर्देश शास्ती पार्ट में हत्या की गुत्थी सुलजी बेला फार्म में मिला था यूवक का शव शास्ती पार्ट थाना पुलिस ने दो लोगों को किया गिरफ्तार मृतक करता था आरूपी महिला का रेट पुराना पुल अभी भी सड़क यातायाद के लिए है बंद, पुल से निकल रहे हैं खतरनाक साथ, इसने अभी सिर्फ रेल यातायाद ही चालू निगम कर्मियों से मिली शैली ओबिरॉय, निगम कर्मियों की बाद सीम तक पहुँचाने का किया वादा, आश्वासन के बाद भी निगम कर्मियों का प्रदर्शन जारी नमस्कार स्वागत है आप सभी का आप देख रहे हैं पूरवी दिल्ली खास मैं हूँ कूनम, मक्वचलाय बुलिटन का रुख करते हैं ख़बरों की ओर राजधानी में दो दिन के बाद यमुना के जलस्तर में फिर से बढ़ोतरी देखी गई है। पूरवी दिल्ली के बाड़ प्रभावित अलाके में हमारे संबादाता मोहित शर्मा ने कुछ बाड़ पीडितों से बात की। उन्होंने बताया कि सरकार की तरफ से उन्हें कोई सुविधा उपलब्ध नहीं हो रही है न समय पर खाना मिल पा रहा है न पानी। वहीं बारवी क्लास में पढ़ने वाली एक लड़की ने बताया कि बाड़ में उनकी कौपी किताबें भी बह गई हैं। अब यह एक्जाम हैं तो वह कैसे पढ़ें। सरकार की तरफ से कोई इंतिजाम नहीं है, लाइट भी नहीं आती। इस बार कोई सुद्दा नहीं दी जा रही है बिल्कुल भी और मैं एक हाड़ पेशन्ट मरी जूँ, मेरे को किसी भी चीज की सुद्दा नहीं मिली है। और नहीं दवाई रोले का इसाब के दाब बंद आए हैं आपका। पानी का भी कोई टंकर बोलेंगे तो आएगा नहीं तो वैसा अपनी मरीजिस से नहीं आ रहा रहा टंकर अब बागी और किसी चीज का गौवर्मेंट की तरफ से हमारे को और भी तक कोई सुलुद्द नहीं मिली है। अब लग रहे हैं जी इससे पहले नहीं लगे देटेंट मैं वाद हो आपके लिए और बागी जो है कि दिल्ली सरकार से मैं तो यहीं कहना चाहूंगा जो भी आपने इसाब से गरीबों की साहिता करें तो उसमें यह है कि सबको बैनी बीडों गरीव आदमीं को जिसका समान कहने का मलवी मेरी तुरत में बचा किजी का कुछ नहीं है अब पानी आया था तो पुलिस ने भी हमारे को अलाउंसमें नहीं करा दा यूटी होने वाले तो वो भी नहीं हुए मेरे क्योंकि जो मेरी नोट बुक थी उनमें साब को समानता मेरा सब कुछ चला गया सब जितन खाने के लिए कैसे खाना या पर पानी के लिए कुछ प्रोवाइट किया जा रहा है नई जो लोगा आते हैं बस वही देके चलिया आते हैं और वो भी पानी के लिए काफ लोगो को बोलना पड़ता है जब जाके हां करते हैं सबाह या शाम को आता है एकी बार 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 बा तरह को कि तरफ से वही जो लाइट देखो साम को जलता है उपको उपको अपार यह सुबिदा नहीं है राधानी दिल्ली में आईबार के चलते जलभराव की समस्या को देखते हुए दिल्ली नगर निगम हाई अलर्ट पर है जल भराव कम होने के बाद अब डेंगू मलेरिया चिकन गुनिया जैसी बीमारिया पनपने का खत्रा और बढ़ने लगा है उसी को ध्यान में रखते हुए आम आदमी पार्टी दिल्ली और नगर निगम अस्पतालों का जायजा लेक उनकी तैयारियों के बारे में जान रहे हैं इसी के मद्बे नजर आज दिल्ली नगर निगम की मेर शैली ओविरॉय के साथ कैबिनेट स्वास्थे मंत्री सौरभ भारद्वाज दिल्ली नगर निगम कमिशनर ग्यानेश भारती और सीमापुरी विधान सभा के विधायक रा मीडिया से बात करते हुए स्वास्थे मंत्री सौरभ भारद्वाज ने कहा कि जहां कहीं भी मच्छरों की ब्रेडिंग पाई जाएगी वहां सकत कारवाई की जाएगी अधिकारियों को भी यह सुनिश्चित करने की निजदेश दिये और लोगों से अपने आसपास जलभर जलबतर है वो बढ़ गया था और जो पानी है पूरी तरह से नेलोट से आगया था जगा जलबराव था फ्लड वाली सिक्वेशन आगे थी पर खुशी की बात अब यह है कि जो जलबतर है वो अब कम हो चुका है और जिन जिन लोगों को हमने रिलीज का पने वेज़ाता इ जादा आए तो आप दिली सरकार और एंटी जितने भी होस्पिकल्स है और जितने भी डिपार्टमेंट आज तो बही ही मैंने जो सानिटेशन डिपार्टमेंट है उसकी एक रिवीव मीटिंग लीटी और इंसक्शन दे गई हैं सब्सक्राइब हैं उनके जितने भी अधिक पानी के साथ आया है मिटी है तो फिल्ट है उनसब की सफाई करना और साथ ही दवाईयों का चिर्काफ करना कि कम से कम केस इसवार देंगी मलेरिया से कि अभी क्योंकि बर्साथ दिली में काफी हुई है अपरेल मैं जून तीनों महिनों में बर्साथ हुई जो देखने में आती है तो हमें संकेत हैं कि इस बार वेस्टर बॉन डिजीजिज बेंगी मलेरिया शिकन गुनिया जादा हो सकते हैं और क्योंकि अभी कई इलाकों में पानी भरा है आप पानी उतर रहा है तो इसके लिए सरकार और एंपीडी दोनों जो हैं चौकन्ने हैं मलेरिया विभा आपके टुवेस्टिक ब्रीडिंग सेकर्स को रिजेश दिये हैं और आज नहीं एक हपते पहले ही दिये गए हैं जिस मीटिंग के अंदर सभी डेपार्टमेंट्स को सब विभागों को बुलाया गया था मेट्रो कि कहीं पे भी आपके ऑफिस के अंदर कहीं पे ब्रीडिंग ना हो यह देखा जाए पुलिस के माल खानों में देखा गया 20 परसंट जगों पर ब्रीडिंग पाए गई वहां ना हो और भी जो यार्ट होते हैं जहां पे इस तर पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफतार कर हत्या की गुथी सुल्जाली है आपको बता दे कि कल बेला फार्म में एक अज्यात युवक का शव मिला था पुलिस के मताबिक कल यानी 16 जुलाई को सुभा आठ बच कर 34 मिनट पर सूचना मिली थी कि इलाके के बेला फार्म में एक युवक का शव सैका हुआ है घटना स्थल पर करीब 25 से 30 साल के पुरुष का शर्टलेस शव मिला गर्दन और पेट पर धारदार हतियार से चोट की निशान थे करीब 20 CCTV कैमरों की जाच के बाद दो संदिग्धों की पहचान की गई और बाद में पता चला कि वे ही आप सल्मा है जो की 20 साल की है और बदाईयों की रहने वाली है वहीं दूसरा आरोपी 36 साल का इरफान डीडिये फ्लैट्स के पास शास्त्री पार्ग दिली का ही रहने वाला है सल्मा के पती अख्तियार की जनवरी 2023 में बिमारी के चलते मृति हो गई थी अख्तियार और की करीबी दोस्त है इर्फान उनकी मदद करने के लिए तयार हो गया उस दुर्भागेपून बिन सल्मा अबुजर को उफंती हुई यमुना नदी को देखने के लिए बीटा फार्म के पास ले गई वहां उसने और इर्फान ने उसे पकड़ लिया और चाकु मार कर उसकी ह इतला है थी करीब आट बच के 24 मिनिट पे कि एक यंग मेल डिट बॉड़ी पड़ी है जिसमें चोट के निशान है और यह जो बेला फाम है आपने देखा होगा जो मेन रोड है जीटी रोड है उसके बगलने यह बेला फाम है तो उसकी जो दिवार है दिवार के साथ यह ब पैंट भी उसके गुटनों तक थी और समझ मनी आ रहा रहता है पेट में चोट के निशान थे तो इस पर बॉड़ी को तो तुरंथ हम लोगों ने वह से पोस्बॉटम के लिए भेज दिया और इसमें हमारी तीचाटी में तुरंथ लग गए और पता करने के लिए कि यह सी स्कान के तो उससे कुछ चीजे निकल कर आई कि एक रात पहले पंदरा सोला की रात यही लड़का हमें एक लड़की के साथ गूमता हुआ दिख रहा था उसी सड़क पे काफी देर गूमता है तो उस छोटे से क्लू को बड़ी मेनत से टीम ने बहुत ही शिद्दत के साथ पिर वो आइंटिफाय किया कि वो लड़की किसके साथ देखी गई थी पिर वो लड़की एक और आदमी के साथ नजर रही तो बेस्ट ऑन दाट इंफोमेशन हमने वो जो आदमी है वो लोकल है वो अरफ़ान है उसका नाम शास्त्री पाक डीडिया फ्लाट के पास में रहत इसका एक छोटा बच्चा भी है और यह जो मरने वाला है इसका नाम अबुजार है तो इसका हस्बेंड था अक्तियार लड़की का नाम सलमा है और यह लड़की केती है कि जो अक्तियार जो मर गया और जो इसके हस्बेंड थे वो दोनों कॉजन्स थे और हस्बेंड की ड़ तभी जन्वरी के महिने में हो गई है तो यह हमेशा इनको सेक्शुली तंग करता था जो मरने वाला तो इन फाक्ट हस्बंड की डेच से पहले हस्बंड की शाहिद नोटिस में भी आ गया था पर कमजोर थे तो he was unable to protect गांधीनगर और पुरानी दिल्ली को जोडने वाला 500-100 साल पुराना यमुना पुल सडख यातायात के लिए अभी भी बंद है रविवार को पुल के उपर से रेल यातायात तो शुरू कर दिया गया लेकिन सड़क यातायात अभी भी बंद है अधिकारियों का कहना है कि इस पुल पर अभी काफी गाद और कीचड जमा है बाड के दोरान बहुत से साप भी नदी में बहकर आए हैं और उन में से बहुत से साप पुराने पुल पर मिल रहे हैं इसलिए पुल की सफाई के बिना उसे चालू कर पाना संभव नहीं है इसलिए सड़क यातायात को अभी नहीं खोला गया है रेलों की आवजा ही तो है लेकिन सड़क यातायात अभी बंद है आपको बता दें कि पुराने पुल को करीब एक हफते पहले यमुना का जलस्तर बढ़ने के बाद बंद गर दिया गया था ऐसा पहली बार हुआ है कि यहां जलस्तर 208.66 मीचर तक पहुचा है जिससे पानी यमुना पुल पर भी जमा हो गया था अब तक कभी भी पुल की सड़क बाड में नहीं जूबी थी और इसके किनारों को छूकर ही पानी चला जाता था इस बार रिकॉर्ड बाड आने के कारण पुल की सड़क पर भी पानी आ गया अगर बात की जाए नीचे पुल की तो पुराना पुल पुरी तरीके से बंद किया गया है और अगर जलसर की बात की जाए तो 205.58 की जो डेंजर जो आने अभी भी उससे उपर बह रही है वहीं इसको सुजार रूप से बंद किया गया है पर सासन का कहना है कि यहाँ पर साप निकल रहे हैं जिस वज़े से पुरी तरीके से बंद कर रहा है अब तो आप इस सिशन दज़ लगाए कि खतरा अभी टहला नहीं है और समय समय पर जो है अभी तक जो छोड़ा गया है जो पानी के बात की जाए तो 55,749 जो है कि उसे एक पानी अब शोड़ा है वीडियो जनलिस अतुल के साथ मोहेचर माया सिशन राइफ दिली निगम कर्मी अपनी मांगों को लेकर अब भी धरने पर बैठे हैं उनका कहना है कि पिछले करीब 40 दिनों से लगातार सीम हाउस पर हड़तार जारी है इस प्रदर्शन में उन्होंने मुख्यमंत्री की शवयात्रा भी निकाली थी और अब ये कर्मचारी मेर शैली अबिरोई की शवयात्रा निकालना चाह रहे थे लेकिन उससे पहले ही मेर ने इन कर्मचारीओं से मुलाकात की और उनकी मांगों को मुख्यमंत्री तक पहुँचाने का वादा किया लेकिन उस आश्वासन के बाद भी निगमकर्मियों का प्रदर्शन जारी है जो कच्चे से पक्के होने वाली मांग है उसको हम पारेजोनों में इतना भी संक्या में फाइलें कंप्लीट हैं हम उनको सिग्र पक्का करें और यह पर्तिग्रिया जारी करेंगे अब एक हफ्ता होने में समय है क्योंकि बीच में दो-तिन दिन बाढ़के भी चलेंगे हैं लेकिन उससे पहले मेर ने हम से 11 तरीक को मिटिंग ली और मिटिंग लेने के बाद में उन्होंने एक बात का आसवासन दिया कि मैं जल्दी कच्चों के से पक्कों का काम स्टार्ट कर दूंगी क्योंकि जितनी भी फाइले और इस ट्यार हैं बारा के बारो जोनों में वह फ अंतिपूर्ण तरीके से तब तक हमारी बातों को नहीं सुना जाएगा तब तक मांग पूरी नहीं होगी हम लोग धन्ने पे बात दस्पूर बैठ रहेंगे अध्यादेश के मामले में कांग्रेस आम आदमी पार्टी के साथ आने को तयार हो गई है लेकिन साथ ही उसके नेताओं का कहना है कि इसका मतलब यह नहीं कि वह आपका विरोध नहीं करेगी इस बारे में हमारे समवादाता मुहित कैंत ने कांग्रेस प्रवक्ता अनुज आत्रे से बात की उनका कहना है कि जिस तरह से डिली सरकार की सर्विस डिपार्टमेंट पर केंद्र सरकार ने अपना अधिकार जमाना चाहा है सुप्रीम कोट ने भी इसको उचित नहीं समझा बीजेपी ने इसको अध्यादेश के माध्यन से जो पलटना चाहा था और जो ये बिल लेकर आए हैं वह समविधान के अनुरूप नहीं है चुनी हुई सरकारों को डिस्टर्ब करने के अनुरूप है कॉंग्रेश ने डिसाइड किया है कि जब यह बिल पारलियामेंट में रखा जाएगा तो इसका विरोध किया जाएगा इस अध्यादेश का विरोध करने का यह मतलब नहीं कि आम आदमी पार्टी को जो भी गलतियां होंगी या उनकी जो भी जन विरोधी बातें होंगी, Congress Party उनका जवाब इन लोगों से मांगेगी। ये तै किया गया था, कि ये ordinance समिधान की भावनाओं की अनरूप नहीं है, चुनिवी सरकारों को जो अधिकार दिये जाते हैं, उनको कहीं ने कहीं डिस्टर्ब करने का काम है, देखिए पार्टियां आती जाती रहती है, सरकारे वहीं रहती है, आज आम आदमी पार्टी की सर कर एकल हमारी सरकार थी, दोजार पच्शीज में फिर चुना होंगे, अब फिर से कोई और पार्टी जीत के आएगी, हमारी आएगी या किसी और के आएगी, लेकिन जनता के अधिकारों का और जो डेमोक्रेसी में चुनिवी सरकार के अधिकारों का हनन नहीं होना चाहिए, उसको देखते वे कॉंगेस के हमारे senior leadership ने तै किया है कि इस अध्यादेश का जब भी अपार्लेमेंट में इस session में इंट्रोड्यूस होगा इसका विरोध किया जाएगा लेकिन इस अध्यादेश के विरोध में आने का मतलब कता ही यह नहीं मेंगाई के इस दौर में सबजियों की दामोंने आम लोगों को परिशान कर रधा है सबसे ज्यादा चमार्टर मेंगा है जिसका इस्तेमाल तकरीबन हर घर में और कह सकते हैं कि हर सब्जी में किया जाता है पिछले कुछ दिनों से इसके दाम घड़ बढ़ रहे हैं यमुना का जल सर बढ़ने के चलते हुए जल भराव और बारिश ने सब्जियों के दामों को पेतहाशा बढ़ा दिया है ऐसे में जब बारिश कुछ कम हुई और जल भराव कुछ कम हुआ तो कई जगहों पर रुका हुआ माल वापस आया इससे सब्जियों के दामों में काफी कमी आई हालां कि अभी भी सब्जियां आम आदमी के लिहाद से महंगी ही है लोगों का कहना है कि टमाटर अभी भी काफी महंगा है जिसे खरीद पाना अभी भी सब के बसकी बात नहीं साथ ही बाकी सब्जियां भी कुछ सस्ती जरूर हुई हैं लेकिन लोगों का कहना है कि इनके दाम अब भी ज्यादा हैं इन्हें और कम होना चाहिए अगर सब्जियों के दामों की बात करें तो आज टमाटर के दाम 120 से 160 रुपई किलो, बीन्स 100 रुपई, शिमला मिर्च 80 रुपई, गोभी 100, टिंडा और तोरई 80, हरी मिर्च 120 और भिंडी 80 रुपई प्रती किलो बिक रही है मिर्ची 50 रुपई पाओ है, नेंबू 30 रुपई पाओ है, अगर बारिफ नहीं होगी तो फ़फ्ती होगी, अगर बारिफ होगी तो नहीं होगी बेफ रुपई पाओ मिर्ची चल लहे थे, बेफ रुपई पाओ धनिया चल लहे थे इस पहले बंदा पहले 100 रुपट के की बेचा है हम माल आने के बाद मौत पूरू आने चुरू हो रहे है रह जाएगा माल आने को पर बाद है अब रस्ते खुल गें शिम लेके तो माल देरे देरे आना चुरू होगा बाड की वैसे फ़सल कम होगी आदी फ़सल खराब होगी यह तो रुपे में चारा ने माल आ रहा है उस वज़े से फिर अभी महंगा ही रहेगा सस्ता नहीं होने का कि पुजहार में से 120 रुपे, 140 रुपे बिख्रे है अपनी तो हिम्मत नहीं है लेने की बजट से तो भारी तो है हम से कहां 17-80 रुपे किलो तो ले भी ले सेराशिर पूर्वी दिली में गीता कॉलोनी स्थित शमशान घाट को सुचारू रूप से चालू कर दिया गया आपको बता दें कि पिछले चार दिन पहले उसे पानी भर जाने की चलते बंद कर दिया गया था बाद में उसे खोला गया था लेकिन लोगों को हो रही समस्याओं को देखते हुए फिर से कुछ घंटों के लिए बंद करने के बाद स सुचारू रूप से खोल दिया गया वहां लोग अंतिम संसकार के लिए पहुंच रहे हैं उनकी जरूरतों का खयाल रखा जा रहा है और अंतिम संसकार में किसी को कोई दिक्कत नहीं हो रही उत्तरपूर्वी दिली के शिव विहार इलाके में बालपन मॉडल स्कूल को नगर के शिकायत करता है जिसको लेकर सुमवार को दिल्ली नगर निगम के अधिकारी इसे तोड़ने पहुंचे जिसका स्कूल के बच्चों और उनके परिजनों ने विरोध किया स्कूल के अधीक्षक और छात्रों के परिजनों का कहना है कि स्कूल को न तोड़ा जाए कांग तो कुछ नहीं था जो अब नगर निकम बदला है तो अपना उसके तक्कर में रहती हैं यह नहीं मकान टूट रा था ना कुछ हो रहा था अभी तने सालों से पराना बना था कभी को एक्षिन नहीं वह सकूल है पहले सी चला रहे हैं पीडिक्चे स्कूल है अब ये क है पटेल भीहार है अंभिका भीहार है और लाखों के आदमी रहे हैं उनके पास एक के पास लक्षा दिखा दे गौवर्न्मेंट के हां यह नक्षा है अब यह जो है लोगों को जानवूज के परेशान करने वाली बात करें पहले कभी को ऐसी बात नहीं हो और मैं चाहती हूं हादर में जो लोग रह रहे थे उनके लिए अलग से जांशिवर लगाया गया डॉक्टर के पास करीब पचास से ज्यादा लोग वहां इलाज के लिए आए उनमें से ज्यादातर को खारिश और कई प्रकार के इंफेक्शन की समस्या पाई गई डॉक्टर ने बताया कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम के 49 साल पूरे होने के उपलक्ष में देश भर में ब्लड डोनेशन कैम्प लगाए गए ऐसा ही एक कैम्प पूर्वी दिल्ली में पेट्रोल पंपर भी लगाया गया जिसमें काफी लोगों ने हिस्ता लिया मैनेजर संजेच चौधरी ने बताया कि इस तरह के कैम्प इसलिए लगाया जाते हैं ताकि जरूरत मंदों को समय पर खोन निल सके कैम्प में निगम पार्षद पंकज लूत्रा ने भी शिर्कत की यह कैम्प लगा हुआ है आज हिंदूस्तान पेट्रोलियुम कारपृर सलिमिटेड की ॽर दिवसर इनों का उननन्द शास वा और हिंदूस्तान पेट्रोलियूम कारपृर्शनलिमिटड पूरे हिंदूस्तान कि अंदर इसको बड़े गौरव साली शनों को देख रहा है और उसी के तत्वधान यह जो ब्लड कैम्प का योजन किया गया है लगवग लगवग हमारे यहां कम से कम 30 प्लस में जाएंगे अभी तक हमारे यहां टैन के प्लस में हो चुके हैं अभी यह तो सभी जगे लगा ह हुआ है हिंदुस्तन Petroleum Corporation Limited ब्लड दान से बड़ा रगदान से बड़ा कोई जीवन दान है नहीं क्योंकि ब्लड कभी बनता नहीं है और यह व्यक्ति ही एक दूसरे को व्यक्ति को दे सकता है और जान बचानी के लिए ऐसे बहुत अच्छे लोग हैं यह तीन चार लोग मेर समया पर ब्लड दान देना चाहिए खून दिया है हमने और कार्ड मिला हमें हमारी जो पंप के मैनेजर है उन्होंनों बताया हमें आप पिंचर काम करते हैं नहीं मतलब मुझे जब बताया गया तो मैं तो खुद से बोला कि मैं दे दूँआ इससे हमें भी फायदा है कि हमा कार्ड देने को जैसे फिलाल इस बुलिटिन में इतना ही आगे खबरों के लिए बने रही चीचन के साथ नमस्कार